यह व्हूं सक्रोंनल्ड व्हाई क्लास में रिजर्वेशन पर्विशन के बारे में थाि खंडले क्लास को सुरु करते हैं जंडर्यड रूर्विशन कहता है एडवांस रिजर्वेशन प्रियूट iles का जो पिरिएड है समय है अगर कोई फॉरेनर टुरिस्ट है तो उनको 360 डेज बिफोर वो बुक कर सकते हैं बॉक बुकिंग है इसमें 120 दिन आप एडवांस में बुक कर सकते हैं ठीक है ना इसमें भी क्या होता है कि नोटिफार ट्रेंस के द्वारे बुक किया जाता है दिया जाता है इसमें क्या होता है इसमें आपको अप्लिकेशन देना पड़ता है मिनिस्टर्स हैं एक बार में सिर्फ एक फॉर्मी एक्सेप्ट किया जाता है ऐख़ा जाता है एक फॉर्म पर मैक्सिमम छे आदमी एड हो सकते हैं लिखे जा सकते हैं ततकाल में सिर्फर परसनी बुक किये जाते हैं normal reservation होगा तो 6 person एक form पर आते हैं ततकाल में psycho members आते हैं फिसक है कैता है कि अगर 6 से अधिक person आगर reservation करना हो तो उसमें SMI restaurant master है C Nicole national manager है इनका पर मिक्रवीशन ले पड़ता है reservation आप फ्रोस्ट कम-फ्रोस्ट database होता है पहले आए पहले जजाइते हैं इसमें क्या होता है आप ही टिकट करते हैं जोड़नी टिकट परचमrics करते हैं काता है फ्रेउस ब्रेसडर विसंट चार्ज केलेक्टेडड ए फिर फ्रेइजर ब्रेसशन चार्ज लेते हैं पोस्ट पेमेंट और एडवांसमेंट अफ जोर्णी एंड चेंज अफ क्लास इस कंडिशन में भी फ्रेश रिजर्वेशन चार्ज लेते हैं नो सेपरेट वसीट बर्थ फोर चाइल इवलो फाइपर्स पांच साल से छोटे बच्चे को कोई सीट बर्थ लॉट नहीं किया जाता है लेकिन उसका नेम एज जेंडर यह सब लिखा जाता है ठीक है रिजर्वेशन फॉर्म पे और टीटी को भी यह इनफॉमेशन दिया जा सही रूट और वैलेटी टुग को में चेक किया जाता है अब है ठीक है न अ फ्रेश रिजर्विशन जो है कैनसल कर के प्रीब्यश लिजर यह इसू कर सकते हैं इन केस अब कंफॉर्म टीजर्वेशन अगर कंफॉर्म टीजर्वेशन है तो मैक्सिमन बीजर्विशन इन पा चार्ट प्रिप्रेशन पहले से अगर कोई रिजर्विशन कराया है तो उसको चार्ट बनने से पहले प्रिप्रेशन से पहले चार्ट बनने से पहले आफ कैंसिल करा सकते हैं ठीक है अगर चार्ट बनने से पहले कैंसिल नहीं कराते हैं चार्ट बन जाता है तो उसके बाद उ प्रिवेलिटेटेट किया जा सकता है कि काता नो रिस्ट्रिक्षन नंबर ऑफ कैंसलेशन ड्यूटी पास के कैंसलेशन पर कोई कंडिशन नहीं है मेटल पास हैं फुली पार्ष अगर कैंसल करवा चुग तो त्रेवल करना यह पड़ेगा अगर आपका टिकट लॉस हो चुका है तो उस पर कोई चार्ज़ नहीं लगेगा रधानी सतावदी में separate past quota होता है maximum number of passenger per past mention होता है ठीक है automatic upgradation क्या होता है EIM यह कहता है कि automatic upgradation optimum utilization of boats for full fare paying passengers या जो है confirmed passenger general quota कर तरकाल quota कर तो उनको यह facility दिया जाता है इसमें कोई extra charge नहीं लगता है ठीक है न टीटी इसमें authorized नहीं होता है upgrade करने के लिए जब भी passengers reservation करने जाते हैं उसमें यह option पूछा जाता है automatic upgradation कर ठीक है करता है कि यह facility सिर्फ RAC और wait list passengers को ही दिया जाता है ठीक है PNR वहीं रहेगा कोई change नहीं होगा ठीक है न not applicable for concession ticket holder को यह applicable नहीं है senior citizen उनको भी यह facility नहीं जाता है bulk booking जो किये हैं उनको भी यह facility नहीं मिलता है free pass holders को भी यह facility नहीं मिलता है party और with fully paid concession passenger उनको भी यह facility नहीं जाता है ठीक है reservation quota reservation quota क्या होता यह थोड़ा वो देख लेते हैं end to end quota long distance trains for end to end passengers जो होते हैं काता है लंबे दूरी की ट्रेने हैं जो शुर्वास लेके अन्तक यात्रा करते हैं वैसे passengers को end to end quota में डला जाता है काता है कि अधिकांस्ता जो है maximum number जो है इसी तरह के category के passengers होते हैं ठीक है ना utilization to be monitorized monitored very closely इसके use बहुत गौर से monitor किया जाता है इसको ध्यान दिया जाता है इस पर ठीक है ना roadside quota क्या होता है a great quota of a group of roadside stations made by clubbed together roadside quota remote location wet list RLW quota होता है यह भी क्या होता है कि after completion of iteration in remote location passenger kept in wet list against remote location quota यह भी एक तरह को quota यह सब है ठीक है ना birth failing vacant due to cancellation at RL allotted to wet list passenger in order of priority ठीक है pulled quota होता है PQWL होता है shared by several small stations in particular region in trend with demand for passengers from intermediate stations general quota generally जितने भी reservations होते है वह general quota में ही किया जाता है major quota होता है ठीक है ना general quota का जो indication of GN लिखा रहता है pulled quota का PQWL लिखा रहता है ठीक है ना बहुत VBI RLW remote location wet list होता है ठीक है ना इसे code है ठीक है ladies quota काता है section 58 of railway jack 1989 separate accommodation is provided for ladies रेलेवेज के फिप्टीएट सेक्षन रेलेवेज के जो section 58 है 1989 का एक्ट का उसमें क्या है कि लेडिज के लिए अलग से quota lot किया गया है लड़का अगर कोई 12 साल से कम age का है तो उस quota में उस लेडिज के साथ ट्रेवल कर सकता है छे बर्थ होजा है sleeper class में ठीक है ना third bay is aard marked काता है sleeper class में 6 बर्थ होता है third AC में 3 बर्थ होता है ठीक है छे बर्थ होजा है गड़ीब रात में भी राता है हैंडिकेप कोटा भी आता है SLRD काता है यह सभी ट्रेवों में जनरली राता है पेसेंट और स्कॉर्ट के लिए राता है एक लोवर बर्थ एक मिडल बर्थ sleeper class में भी राता है special coaches SLRD for disabled person with स्कॉर्ट और पर्चेज अफ जनरल टिकेट्स तू लोवर बस और टू अपर बस राता है ठीक है ना अबलेबल इन फुली रिजर्ट गरीवरा ट्रेन और पेवमेंट फुल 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 फुल्स अफुल पेवमेंट देकर आप ट्रेबल कर सकते हैं emergency quota होता है into end quota to our roadside based on requirement of VIPs at that point foreign tourist quota होता है जितने भी important stations होते हैं important train होते हैं उसमें यह facility दिया जाता है इसमें क्या होता कि passport टिकेट खरीदे समय आपको दिखाना पड़ेगा इन ड्रेल पास्ट टिकेट होता है टूरिष्ट कुपन टिकेट होता है यह सब जो है आपको खरीदना पड़ता है जो भी foreign होते हैं वाते हो उनको यह मिलता है सब्सक्राइब भुण जरे लिकिया जाता ह। इन्मोमेंट कंत्रोल औफिस में आपको रेडिस्टर करना पड़ेगा 170-67 करन्सेशन वारंट है मिलिटरी करन्सेशन में रिटरी वारंट से उस पर इंडॉस्मेंट पहले जो है जो भी अन्यूजड कोटा होते हैं उनको जिनरल कोटा में कर दिया जाता है यहीं कारण है कि आपका वेटलिस्ट टिकट जो है ना कनफॉर्मड हो जाता है अगर कोई अर्जेंट में ट्रेवल करना चाहता है पैसेंजर सोट टाइम में सोट नोटिस में उसके लि औरिजनल से ट्रेन स्टाट होने से पहले जो है यह बुक किया जाता है मैक्सिमम चार परसन जो है फोर मेंबर से एक टाइम में बुक किया जाता है बिकल्प अटास अल्टॉनेट ट्रेन एकमोडिशन स्कीम इसका उदेश क्या है इसका में उदेश से हैं कानफॉर्म जाथा पी एनर आपको वहीं रहेगा चेंज नहीं होगा लेकिन चार्ट बनने पर जो है नए ट्रेन में जो है है ठीक है ना पैसेंजर उसी ओरीजिनल टिकेट पर जो है नेक्स्ट ट्रेन जिसमें आप विकल्प दिये हैं उसमें आप जा सकते हैं ठीक है है सेपरेट लिश्ट पैसेंजर्स हुआ है बीन प्रवाइड एक्कोमडेशन इंडा अल्टरने ट्रेन विल बी पेस्टेड पैसेंजर नौट एलाव टू इंटर ओरीजिनल ट्रेन कैंसलेशन रिफांड बाई फिलिंग टी डी याड लोन बोरिंग टरमिनेटिंग एस्टेशन सन स्माइट चेंज तू नीरभाई क्लस्टर एस्टेशन का मतलब होता है कि वह जो इस अश्टेशन से आपका बुकिंग है उसको नीरभाई जो भी नजदे की एस्टेशन होते सब्सक्राइब करना पड़ता है यहां पर दिया गया है सब्सक्राइब करता है अधरी सेट के लिए 10 फियर इंक्रीज करता है और सब्सक्राइब कर्म करता है और यह लिएस सेकेंद क्लास्स ट्रड़ एसी और शाटैंड एसी में होता है ठीक है अगता है कि बेस फीर क सताब्य एक्ष्प्रेस का स्टक्चर देखा जाए मेस स्ट्रक्चर यक्ष once लगेगा तकाल य दिखे कोम होता कnelbank ईदस्ट कर दो ठीक है ना यह एक दिन पहले होता है ठीक है ओरिजिनल एस्टेशन से ट्रेन दिपार्चर रहने से एक दिन पहले होता है यह सभी मेल बार एक्सप्रेश ट्रेन में होता है रजानी सतादी दुरंतो जन सतादी क्लास में होता है कि यहां टतकाल बुकिंग नहीं लुक होता है नाक सिर्थ क्रेसेंजर्न बूख कर सकते हैं और GTS टिकट इसमें नहीं मिलता है यह full fair ticket होता है इसमें concession senior citizen cancession इससे नहीं दिया जाता है pass booking नहीं होता है । sure confirm ticket इसमें cancel नहीं होता है धिका नब wet list ticket को आप cancellation कर तकते हैं एसी class का जो booking होता हो दस बज़े होता है एक दिन पहले non-ac का जो booking एक दीन पहले ठिक है कि एजेंट्स के लिए देखते हैं एजेंट्स जो है एसी क्लास का बॉकिंग ठाट एक दिन पहले करते एक दिन पहले ठीक है नेम चेंज मोडिफिकेशन इसमें लाउ नहीं होता है बॉडिंग पॉइंट को आप चेंज कर सकते हैं तो चार्जिज पर ततकाल कोटा पर चेंज के लिए 10 परशेंट बेस्फ़र का ज्यादा लगता है अधर क्लास में 30 परशेंट बेस्फ़र के ज्यादा लगता है बुकिंग समय कोई आईडी के ज़रूत नहीं है लेकिन वरिजिनल आईडी लेकिए आपको ट्रेन में ट्रेवल करते सम्छा में रखना पड़े सब है आप इसको लेकर ट्रेवल कर सकते हैं यह बहुत भी भी पॉइंट से जिसको जानना चाहिए देखिए सेकेंड सिटिंग है मीनिममम डिस्टेंस हंडेट किलमेटर है मीनिमम ततकाल चार्ज दस रुपिया मैक्सिम्म ततकाल चार्ज बंदर रुपिया लगता है पर पैस किलमेटर है मीनिममम ततकाल चार्ज 300 एक्स्ट्रा लगता है मैक्सिम्म ततकाल चार्ज दस रुपिया मैक्सिम्म ततकाल चार्ज पर पैसेंजर लगता है ठीक है काता है चेंज इन रिजर्वेशन चेंज ओफ ट्रेन देट पोस्ट प्वुनमंट उफ जोर्णी एलाववड फुर्र कंफॉर्म टिकर्ट आरे से इंवेटलिश टिकर्ट अलावड इन सेम क्लास सेंडेस्टिशन वाइयर क्लास सेम ट्रें एन अदर ट्रें चार्ज याज लगेगा ठीक है टाइम लिमीट आगी देख लेते हैं 48 hours before the schedule departure of the train और 40 घंडा पहले आपको यह करना पड़ेगा change of date and train जो है advancement कर सकते हैं यह भी confirm ticket RAC waitlist ticket पर होता है same class same destination higher class same trains any other train confirm ticket पर फ्रेश रिजर विसन चार्ज लगेगा RAC waitlist पर कलर के चार्ज लगता है time e-20 में भी क्या है 48 hours पहले करना पड़ेगा change of train and date in case of difference in fear refunded or recovered as they as the case may be postponement preponement allowed only once change of class permitted only once only for confirm tickets from lower class to higher class only confirm accommodations should be available in the higher class figure charges and no cancellation charges fresh reservation charges collected for the higher class difference of fear between the classes collected permitted in the reservation office up to six hours before the city will depart of the train journey that during the journey TTE may permit after the change if journey is cancelled to cancellation charges will be collected change of name permitted only once on a confirm ticket name change जो है confirm ticket पर क्यवाल एक बार हो सकता है कोई चार्ज नहीं लगेगा कांसेशनल टिकट है तद काल टिकट है ठीक है उस पर पर्मिट नहीं किया जाता है अगर पर्मिट भी किया जाएगा तो गेजटेट ओफिसर विट डिकूमेंटरी रिविटेंस स्म-CRS कन गेट पर्मिशन फ्रो में गैजटेट ओफिसर गैजटेट ओफिसर से स्टेशन मास्टर चीफ रिजर्वेशन सुपर्वाइजर पर्मिशन लेके कर सकते हैं डिकूमेंटरी इविडेंस में आपको फैमिली कार्ट देना पड़ेगा वोटर आइडी है पासपोर्ट है ड्राइव लेसेंस है और जो भी एफिट होगा रहा है नोटरी पब्लिक और एक कोपी टुबी अटेस्ट विद ओरिजिनल अप्लिकेशन ठीक है डुब्लिकेट मेंसा कनफॉर्म टिकट और रसी टिकट के लिए मिलेगा वर्ड लेश्ट टिकट के लिए जह डुब्लिकेट टिकट नहीं मिलता है कि यह किस कंडिशन में इसू किया जाएगा जब आपका टिकट लॉस हो चुका है मिस्पलेस्ट हो चुका है वह जो है और मुटिलेटेड हो चुका हुआ है उस कंडिशन में जो है यह होता है ठीक है आइए देखते हैं सेकेंड क्लास और सिल्पर क्लास के लिए 50 रुपीज पर पैसेंजर लगता है ठीक है आइए 21 कंडिशन में जब वो टिकट लॉस कर गया हो फट चुका हो मिस्पलेस्ट हो चुका हो मिट यह जबने से पहले के बन्रे से पहले जो है चार्ज लगेगा सकर्ट १ार्ड क्लास के लिए 50 रुपीज पर पैसेंजर 100 रुपीज पर पैसेंजर फ़र अगर चार्ट बन चुका है अजरेट कर टीकट है अगाष्ट कर लेट है तो 25 परसेंट ओफ बेस फियर लाउटमिस मिस्प्लेश्ट है तो 50% टोटल फिया अगर आरेश्ट है तो 25% टोटल फिया लॉस्ट मिस्प्लेश्ट है तो इसमें इसू नहीं किया जाएगा ठीक है डुब्लिकेट टिकेट ऑन पास अंद पिटियो प्रवाइड ऑन्ली वेन पास पिटियो एज इन फिजिकल पोसेशन ऑफ थे स्वेशन देखिक टिकट इसूर इरेसपेक्टियोग सेटर सेखने सेश्ट मीमिन एड़ेश्ट मिन देखिए पास इसू जाएगा इसमोई त्रें of cost मिलेगा बहुत भी पॉइंट है objective पूछे भी जाते हैं पास पर डुब्लिकेट टिकेट free of cost मिलेगा लेकिन पीटीओ पर आपको 10 रुपया पर पैसेंजर देना पड़ेगा ठीक है प्रिमियम ततकाल कोटा based on dynamic fair pricing होता है ठीक है नॉर्मल ततकाल इसमें भी advance कर सकते हैं एजेंट्स इसमें लाव नहीं होता है टिकेट बुक करने के लिए इस कोटा में इसमें रसी वेटलिस टिकेट नहीं मिलता है कोई कंसेशन भी नहीं दे जाता है चार चाइल्ड का फुल फिर चार्ज लिया जाता है इसमें रिफंड कर फॉर्म टिकेट का नहीं मिलता है ठीक है अगर कोई टिकेट अन्यूजड रह गया है तो इसका डिफंड कैसे मिलता है अगर 48 घंडा से पहले ट्रेन के डिपार्चर से 48 घंडा पहले अगर आप टिकेट कैंसल करते हैं ठीक है लेकिन अगर आप 48 घंडा से लेके 12 घंड के बीच में ट्रेन के स्टा रणी से 48 घंडा से लेकर 12 घंडा की बीच में कराप करते हैं तो 25% cancellation charges लगता है subject to minimum of 240, 200, 180, 120, 60 रुपेज काता है यह अगर अगर आप train के start होने के 48 घंटा से लेके 12 घंटा के बीच में अगर आप cancel करते हैं तो fair का 25% cancellation charge लगेगा या यह subject to minimum fair का मतलब हो गया कि इस दोनों में से जो ज़्यादा होगा वो लिया जाएगा काने का मतलब है कि किसी ticket का cancellation तो 25% charge अगर 260 रुपेज होता है तो आपसे 260 रुपे लिया जाएगा अगर किसी ticket का cancellation charge 120 रुपे ही पड़ता है लेकिन यहाँ first C का ticket है तो 240 रुपे आपसे लिया जाएगा ठीक है अगर cancellation 12 घंटा से लेकर 4 घंटा का बीच में किया जाता है train departure होने से पहले 12 घंटा से 4 घंटा का बीच में तो उसमें 50% fare का cancellation charge का रुप में लिया जाता है subject to minimum of given box given data जिसमें से जो भी ज्यादा होगा वह आपसे collect किया जाएगा ठीक है अगर train departure हो गया है तो कोई refund नहीं मिलता है कुछ occasions होते हैं कुछ conditions है जिसमें refund होगा रह दिया जाता है train अगर तीन घंटा से अधिक लेठ हो तो पूरा refund दिया जाएगा ठीक है ना केंसे अगर कैंसे लिए जाएगा अगर आप फर्सक फर्सक्राइश का बुग किये हुए लेकिन उसमें फर्सक बूग है यह नहीं है उसका डीशन में difference of here between two classes आपको जो पेमेंट अमांट होगा वह आपको वापस किया जाएगा विदिन two days of the issue of certificate from TTE उसमें certificate लेना पड़ता है missing connection at a junction जैसे मान लिजेगी कि किसी train का टिकट भूग की है लेकिन अगर वह train उसे station पहता ही नहीं है उस condition में भी जो है आपको जो है जितना यह portion travel नहीं कर पाएं उसका आपको payment वापस किया जाता है inability to provide accommodation अगर आप जिस जिस बोगी का booking किया अगर वह बोगी नहीं हो उस condition में कोई full refund दिया जाता है partially used tickets करता है partially used tickets होता है मान लिजी कोई बुक किये हैं अगर उसको पूरा यूज नहीं कर पाएं उस condition में जो refund नहीं मिलेगा लेकिन TDR आप फाइल कर सकते हैं वह पूरा चेक होने के बाद आपका पैस वापस आता है काता है कि इस की इस लोकेशन आप पैसेंजर अगर मान लिजीए कि रेलवेज जो है किसी पैसेंजर को पार्टिकुलर पैसेंजर को डेस्टिनेशन तक पहुंचाने में असमार्थ है उस कंडिशने पूरा रिफंड दिया जाता है ठीक है ना अगर मान लिजिए कि जो है पार्सेली रिफंड अगर रेल्वे कोई अल्टरनेट सुबिता प्रभाइड कराती है पैसें जाए उसमें इंड्रेश्ट नहीं की नहीं हम इस सब्सक्राइब हम इंस स्ब्सकिंट करेंगे इस सकेंड तeszी स्पर क्लास को आपके मेल पैमेंट प्रिजर्वड औन यूज़ड गाथ हो थो कलयर्टकी रुपीज परुढ के लिए जाता है इसे विदिन थ्री आवर सबको कैंसिल किया जाता है अन्यूज्ड आरेसी वेट लिष्ट है इसमें किलर के जा सिक्ष्टी रुपीज लिया जाता है तो फ्रेंड्स यह कुछ जो है जो बहुत भी भी आई है और जो एक्जाम को पॉइंट अभी उसे बहुत ही माइनने रखत है ठीक है इसको अच्छा से समझीएगा बढ़ने कोशिश कीजिएगा बहुत अच्छा होगा ठीक है तेंक यू झाल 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 झाल झाल